नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है बिहार विश्व यानी कि दोस्तों बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का जो दो हज़ार इक्कीस का कक्षा टेंथ का रिजल्ट है वो जारी हो चुका है। जी हां दोस्तों, Bihar board tenth result declare. जी हां दोस्तों, किस प्रकार से आज आप अपने मोबाइल फ़ोन से घर बैठे क्लिक में अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। बिल्कुल लाइव हम आपके सामने रिजल्ट निकाल के बताने वाले हैं। जिन भी अभ्यर्थियों से अपना रिजल्ट नहीं निकल रहा है वो अभ्यर्थी अपना रोल नंबर कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। दोस्तों आज बात करें हम पाँच अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को बिहार बोर्ड द्वारा कक्षा दस का यानी कि टेंथ क्लास का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है साढ़े तीन बजे। तो दोस्तों चलिए हम आपको सबसे पहले रिजल्ट निकालने की पूरी प्रोसेस बताते हैं। आपको तीन साइट बताएंगे, इन तीन साइटों में से आपको जोन सी भी साइट से आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं उसी साइट से चेक कर सकते हैं, क्योंकि जैसे ही रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है सर्वर काफ़ी बिजी चल रहा है, तो आप इन साइटों में से किसी से भी आप अपना रिजल्ट जो है वो चेक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और इसी प्रकार से आप एजुकेशन से रिलेटेड हर प्रकार की अपडेट, हर प्रकार का रिजल्ट, हर प्रकार का एडमिट कार्ड देखना चाह रहे हैं तो वीडियो के नीचे अभी रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Phle_Dekho_Phle_Sikho यूट्यूब चैनल में स्वागत है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज रेड सब्सक्राइब बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही जो घंटे का आइकन है इसको भी दबा के ऑन कर ले लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए।
तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, तीन साइट मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों, तीन साइटों में से आप किसी भी साइट से अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं। सबसे पहले हम बात करें तो आप सरकारी रिजल्ट से निकाल सकते हैं, आप रोजगार रिजल्ट से निकाल सकते हैं, आप दोस्तों इंडिया की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यानी कि इंडिया रिजल्ट डॉट कॉम से भी आप जो है अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं। चलिए हम इंटरनेट ऑन करते हैं और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर टाइप करेंगे, जैसे हम बात करें सरकारी रिजल्ट, तो दोस्तों आप यहाँ पर सरकारी रिजल्ट जो ऑफिशियल वेबसाइट है रिजल्ट की, आप उससे भी अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं। सबसे पहले आप यहां पे आएंगे सरकारी रिजल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे, यहां पे आपको रिजल्ट वाले सेक्शन में सबसे ऊपर मिलेगा Bihar board tenth class result. आप इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने यहाँ पे आप देख सकते हैं रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है। यहाँ पे आपके सामने लिखा हुआ आ रहा है download tenth class matric result जो है क्लिक here के सामने आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करते ही आपके सामने जो है रिजल्ट का जो परफॉर्मा है वो दोस्तों ओपन हो जाएगा। अभी अभी रिजल्ट जारी किया है जिस वजह से सर्वर जो है काफ़ी ही ज़्यादा बिजी हो सकता है। हो सकता है अगर आपकी नेट स्पीड स्लो हो तो आपका रिजल्ट निकलने में थोड़ा टाइम भी लग सकता है। लेकिन दोस्तों हम आपको दूसरी साइट बताएंगे, इसके लिए आपको जो है दूसरी ऑफिशियल वेबसाइट है इन्हीं की रोजगार रिजल्ट डॉट कॉम, आप इससे भी अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं। यहाँ पर भी आप आएंगे तो आप यहाँ पे रिजल्ट वाले सेक्शन में आप देख सकते हैं Bihar board high school result दो हज़ार इक्कीस डिक्लेयर। आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे आप स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं दो सर्वर यहाँ पे डाउनलोड हो चुके हैं, download high school result server one और सर्वर टू। आपको सर्वर टू के ऊपर क्लिक करना है। सर्वर टू जो है काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं annual secondary school examination result दो हज़ार इक्कीस। दोस्तों पूरा परफॉर्मा आपको यही फॉलो करना है। आप देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पे एंटर रोल नंबर के अंतर्गत आपको एंटर रोल कोड नंबर, यहाँ पे जो आपका रोल कोड है वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद रोल नंबर आपके जो है वो यहाँ पे इनपुट करने हैं और उसके बाद यहाँ पे ये जो आपको मैथ के कुछ डिजिट दिखाई देंगे, जोड़ बाकी यानी कि ऐड और सब्सट्रैक्शन का, इसको टोटल करके इसका जो एक्चुअल जो इसका आंसर है, जैसे हम बात करें बासठ प्लस यहाँ पे दोस्तों बासठ प्लस यहाँ पे हम बात करें दोस्तों यहाँ पे बासठ प्लस सोलह है, इसका जो ऐड हम बात करें तो अठहत्तर होता है। तो आपको यहाँ पे कैप्चर के अंतर्गत अठहत्तर भरना है और नीचे आपको जो सर्च का रिजल्ट दिखाई दे रहा है इसके ऊपर आपको सर्च करके अपना रिजल्ट आप निकाल सकते हैं। दोस्तों मैं लाइव सेशन जल्द ही लेके आने वाला हूँ जिसमें मैं रिजल्ट निकाल के आपको दिखाने वाला हूँ। जिन अभ्यर्थियों का रिजल्ट नहीं निकल रहा है वो रिजल्ट यहाँ से निकलवा सकते हैं। और दोस्तों तीसरी साइट की मैं बात कर रहा था, दोस्तों तीसरी साइट है, यहाँ पे हम बात करें तो दोस्तों तीसरी साइट है इंडिया की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, जहां पे आपको हर राज्य का रिजल्ट देखने को मिलेगा, इंडिया रिजल्ट डॉट कॉम। यहां पे भी रिजल्ट जो है डिक्लेयर हो चुका है। यहां पे आप जैसे ही आएंगे यहां पे टेंथ रिजल्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहां पे आप देख सकते हैं यहां पे टेंथ रिजल्ट के यहां पे आपको वही आपका जो है रोल नंबर कोड और वही आपका नाम से भी आप यहाँ से रिजल्ट निकाल सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आप मैं आपको बता दूं, आप जो है यहाँ पे जो ऑफिशियल वेबसाइट है रोजगार रिजल्ट की, इसके ऊपर आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। ये साइट काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रही है, ना ही किसी भी प्रकार से हैंग हो रही है। आपको सर्वर वन के ऊपर क्लिक नहीं करना है दोस्तों, सर्वर वन जो है अभी बिजी चल रहा है। आपको सर्वर टू के ऊपर क्लिक करना है। सर्वर टू के ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने वही ऑप्शन आएंगे जिसमें आपको सबसे पहले आपके यहाँ पे एंटर रोल कोड और उसके बाद एंटर रोल नंबर और यहाँ पे फिर से ये जो ऐड जो है ये आपको करना है। जैसे हम बात करें पचासी इसका टोटल होगा, यहाँ पे पचासी आपको सबमिट करके सर्च के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने सॉरी दोस्तों यहाँ पे बयासी इसका आंसर आएगा, इकहत्तर प्लस इकतालीस है, चौवालीस नहीं है। दोस्तों दोस्तों इस तरीके से आप जो है यहाँ पे बिल्कुल अच्छी तरीके से कैलकुलेशन करके इस कैप्चर कोड में एंटर करके आप अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं, या आप कमेंट बॉक्स में अपने रोल नंबर सेंड कर सकते हैं। मैं कुछ ही देर में लाइव आने वाला हूं और आपका रिजल्ट निकाल के आपको बताने वाला हूं। जैसे मेरे पास दस पंद्रह कैंडिडेट के रोल नंबर आते हैं, मैं आपको लाइव सेशन में रिजल्ट निकाल के दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यहाँ से डायरेक्ट लिंक मैंने कॉपी करके वीडियो के नीचे डिस्कस डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा दिया है। आप इसके ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने ये फॉर्म खुलेगा और यहाँ पे आप अपनी डिटेल भर के अपना रिजल्ट आसानी से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।